पोड़तना मारे लिचान अपंधा में हैं कुछ नहीं मालूक तुझे हमारा भकवान चेल मैं है इसलिए हम पातक में है इसलिए हम सब दुख मैं है हमारी युरुते बनाव शिंगार नहीं करती हम शिकार क Artem유 kij nic Esto और दोर मरत साथ साथ नहीं सोते एक दूसरे काहां तक नहीं पकड़ते हाँ अरे मैं पूसता हूँ जब उसे कैट कर रखा है तो उस पर मुकदमा तूने चलाते हैं फैसला तूने सुनाते तीन चान बीच गए उसे कैट करके रखा है क्यों अरेस्टेंट अरेस्जेश पिस्किलफोट अरेस्टेंबाद तूने से तेіш ही है तूने से स्वारी तूने से में पहर है छंगल यंतिवा ओ मैंना भावजा, भावजा, भावजा आसमान में तूरी तरी दे, पुरी आंदी भाव ओ मैंना भावजा, भावजा, भावजा ओ मैंना भावजा, ठांदर काफिर, दूई अधानिया मन अजया खाचा फाचा खाचा मैं हूं धानी, धानी मुंडा तू? तू अकेले? अरे जहन से भाग कर आ रहा हूं अर भवान? अरे भवान को भागने की क्या च़र रख है? मेरा जॉनका? वो नहीं भागा, अरे मेरे पिछे पुलिस लगी है तू क्या हुआ, तू मेरे साथ था, मैं तुझे छिपने की जगा बता दी अरे भाग भालू मेरा क्या बिगाड़ेंगे हाँ साहब सी भाही को ना पता चलाए अहाँ बैच इसे तेरे खाने के लिए कुछ समान भी रखा था भर पानी कल बड़ा, मुँ अंदेले ही रख गई थी धानी, उच ये लेख, ये चक्पल पत्थर रख मैं तुझे मिलने रोज आनी जिसी ना आई, समझा पुलिस पिछे पड़ी है वह भी जा रही है तो क्या मैं यही बैठी रहो, धानी तुझे में डर लगता है क्या अरे नहीं, डर कैसा मैं तो सोच रहा था कि ये दो साल कैसे बिदेंगे कब आये अपने आवा जहल से छूट कर अरे भगवान चाहते तो उन्हें जिल सरकार नहीं पकड़ नहीं सकती थी लेकिन आवा ने कहा कि मैं मुंडाओं की भलाई के लिए जिल जा रहा हूं और क्या बोले हमारे खर्पी आवा कह कि ये दो साल पुरा जीवन नहीं होता है यूं कर जाएंगे दो साल भर्मी ने कहा कि सरकार बहुत जुलूम करेगी कहा कि कम नहीं जुलूम करती रही इसकार भाणी सारी गुंड़ के अस्तान बन रहा है अरे बनने दे बनने दे सुखा अकाल खेती नहीं रोजी रुटी रही आब अभी जहल में कौन जिलाए जाओं है बनने दे अभी मिशन का पारीच रखने दे पुलूस को जब आब आएंगे तो लौट आएगा अच्छा सुन अब मैं जाती हूँ वो थानेदार का बच्चा पीछे पड़ा है सुन एक दिन थानेदार को भैकात यहीं लिया उसका यहीं क्राउं तो नंग कर देंगे अगर अगर सकाव को बता चल गया तो सारे गाउं पर जुन करेगी सकाव अब मैं जाती हूँ अरे दिल तीर का फान कब लाएगे वो वो मैं धोर में उजाला होने से पहले अध्री रात मिलाओंगी क्यों करती है इतना भगवान के लिए इस संधेरी रात में तु भटक रही है तु मुझे ठीक से जानता है नहीं धाने अंधेरा तो हर मुनाने का गहना गुरिया है और मेरे जीवन में तो बहुत छोटी थी तब ही से अंधेरा है लोग कहते थे तु बहुत सुन्दर है पर नसीद दे बुढे डॉनका से ब्या हुआ जिसकी दो दो वीवियां पहने ही मर चुए घर में खाने को घाटो होता तो नमक नहीं और नमक होता तो घाटो नहीं डॉनका मुझ्या था विर्साइद बन गया पूजा मेटलोट आने लगा खेती वारी तक उठादी और एक दिन ये कहता वो घर से निकल गा कि मैं चला अपने आवा की सेवा में अपने भगवान की सेवा में मैं पगली मुझ्छा की तरह बनाव सिगार करके गई इर्साइद और लगी दोंका को काली देने दोंका को काली मत देना वो मेरे कामिता और तुम भी निराश मत मुझे तुम्हारे ही मदद चाहिए अपने भगवान की मदद नहीं का ये मत समझना की तुम और अप मैंने उसकी आखो में देख्ए उसकी आखो में बहुत दुख्थार अपनी मा का दुख, अपने बाग का दुख, हर मुंडानी का दुख, उसके छूते ही लगा, मैंने, मैंने नदी के पहते चल्वे नहाया है, मैंने, मोर की हवा छूब ही हो मुझे, सब कुछ, सब कुछ है देवता के फल की तरह था, मैं, मैं अपने उप्ती चलेगे, मैं उप्ती चलेगे, थाने अना भृष्टी सूखा, काल, दुर्दिंग, अना हार, भूख प्यास, मृत्यू से युद्ध, जमिंदारों के ताने, दीपू की उपेच्छा, अंग्रेजों का आतंक और तिपाहियों का चल्म, मुंदाओं के बगवान आए घरती आबा आए अले अपने आबा जेहल से छूट गए है उन्होंने बुलबाया है बोर्तो टीन है सब्सक्राइब है बाजी समझे है है आए बोर्तो टीन है साहर है बोर्तो टीन है मुद्सक्राइब है से पत्ति इन आए आए बोर्तो टीन है झाल झाल प्रक टोले। कि लुटे जोदी पैने आवाये हावाये इस दुट नांगे नुट नांगे तुट दिया नांगे शुकर जट जाने तो तो डी में आज भगवान आ रहे हैं मुंडा उत्सा से पागल हुए जा रहे हैं जंगल की हवा में तरह तरह की बाते हैं तरह तरह के किस्से हैं भगवान के किस्से धर्ती आवा के किस्से हमारा भगवान तो कभी जेहल में रहा ही नहीं भगवान उसे क्या बन कर सकती थी वो तो जेहल में गया और पलग यपकते सोगे चला गया सरकार चुप लगा गई फिर दो बरस पूरे भगवान प्रिगट हो गई भगवान देखार सुने का हो गया तुम लोग क्या मालो मुझे पुछो मैंने देखा आवा को जंगल में रात में भूंते हुए जितनी मूँ उतनी बातें अब बोर्तोडी में डोंका और साली के घर में तेवहार की तयारी चल रही है भगवान के स्वागत के तेवहार की तयारी और मुंडा लोग अपने घरों से आनात ला रहे हैं और नमक भी साप कपड़ा पहने माथे परहल्दी का लेव अरे साली ने तुँ आज रीठा से अपने बदन और बाल भीदोय हैं मेरे पास भी आज सबै नहीं है फुर्सत नहीं है मैं जलग आवान तुमार आवान तुम्हारी राज यार्टे नाटे दो ग्रफ बिल गए बहुत जुलम तहा है आवान करण हिसा आखाल आए सरकार बोली सब्खों खैरागी हम आस लगा बें किसीने कुछ नहीं है सरकारी बही खाते में सब्सक्राइब अगियों बोला साभ है ने बढता प्लिक मुंडाि Ooo सब्सक्राइगें संभुए सब्सक्राइगे कि ट्यन के एक मने बink यह है शुन कई जीवं के बारे में कुछ friendship अब मुझे रास्ता मिल गया है, मुझे रास्ता मिल गया है, मैं तुम्हें आसी राह दिखाऊँगा, जिस पर चल कर सबको नई जिनगी मिलेगा, उना दिखाऊ अबा, यह राह बहुत कचिन है, जाहन जीवन दे, सब कुछ मिट सकता है, हम सब कुछ मिट सकता है, हम सब कुछ मिट सकता है, हम सब कुछ मिट सकता है, आज तक हम सिरफ दिको जमिदारों को ही अपना दुश्मन मानते रहे, यह है हमारा दुश्मन, रसली दुश्मन यह सरकार है, सरकार नहीं हमारी धर्ती को जमिदारों के हाथों सब, जमिदार अब अब क्या करें आब पताओ आप तुम्हारी रहा देख्वेट्या पताओ क्या करा आवाँ आज से हर विर्साइद का घर हमारी सिलवाई का हर विर्साइद आपस में मिलेंगे जुलेंगी वोई किसी पर भोज नहीं बनेगा सब मिल बाटकर खाना खाएंगे कि इतने भी सावार है कि मैं लगा करना बनाने के आ नहीं को संजयना पुराणी लोंका खानेगे कि चुटिया प्रोग्रत्रमक्र के मंदिनों पर कबशा करें evoraged के सांदान के किलिया से पानी लाएंगी माटी लाएंगी हम दख्रक्र करेंगे हमें एक साथ पूरे रंकर बर्ज़ नदियां, ऐ हमारा सब जहान सब जहान रंकर बारवत नदियां, ऐ हमारा सब जहान सब जहान उल्गुला नि उल्गुला नि उल्गुला नि उल्गुला अरे क्या हुगा अरे तू रो क्यों रही है तुझे कौन सा दुख की तू रो रही है तू ने तो भगवान को जबन गिया है तो ने समझेगा. तू भी तू मर रहे हैं कोई भी मरत किसी भी ओरत का रोना हजना तुछ भी पूछ नहीं पाया है। मैं अपने बेड़े के लिए रही कि भगभान के लिए नहीं अपने बेटे के लिए रो रही हूँ तू रोह रही है तो रोती रह, मैं तो सुख में हूँ, धर्ती आबा का आबा हूँ मैं अप, पहले भूखा रहता था, अब भर पे खाता हूँ और साफ कपड़े को हमता हूँ, सब आदर्मान करते हैं मेरा, मैंने कौन सा कसूर किया है, अरे तूने भला कौन सा कसूर किया, और देभ सब प्रतीर भी कितना मान करते हैं।। अपना घर, अपनी मतारी, अपना बाइग, सब चोंटेट चल गया वो। और दोस्टों रियाकर दोंका मुझ्दा के रहें आपना घर बना लिया। हाँ देखा है जालता हूं से नदी की तरह है वारत बहुत जोर से बहते हुए हाँ सो तो है विर्षा को देखते ही विर्षा को देखते ही किसे उसका मूल चमक उठता है तुझे अपने बेटे पर भरोसा नहीं है भरोसा अपने बेटे पर друз pragma है आवा है वो दरती का आवा है उसे जो भी अपने नबस रखेंगा तरकार के आप तुगड़े का उसे जेयल पर हो सकती है लेकिन नो उस औरत की तुढ़ाता है मुशीवत में हां हम उसके बात बता रही है हम जेलेंगा मुशीवत उस औरत को क्यों डालता है वे सब पिरसाइद है जानती है मुझे पता है मेरे बेटे के लिए उसकी एक मुस्तान के लिए सारी मुदानी औरते आप में पुर्दे को त्यार और वो भी जान भूश के आग लगा रहा है ना समझ है तू उसके भी छोह में तेरी मत मारी गई है इधरा पासा मेरे बात सुन मेरी बोल तुझे मालूम नहीं अब अपने गाउं चलकत का नाम जंगल का बच्चा बच्चा लोग डरते हैं अपने गाउं का नाम सुनकर क्यों भला इसलिए कि ये धर्दियाबा का गाउं है लेकिन वो तो बांबा में जन्मा अरे अब किसको किसको बताते फिरे कि वो बांबा में जन्मा सब जान गए है चलकत के बारे में अच्चा ठीक है वो कैसे ओ देख बोर्तो के चारो ओर हैं और भी धेर सारे पहार सैलरा कार ओड़ा बिचा बुरू त्रील पुप बुरू बस एक ही तरफ से खुला तो पंची भी पर नहीं मार सकता उल्गलान होगा तो चिकने की जगद तो चाहिए बोर्तो डीह के जंगल और महार सब की जान बचा सकते हैं बहुत सबसे आबा जेल से चुटे हैं के साथ साथ चल रहा हूँ आबा ने कहा कि चुटिया चलो सारे मुंदा चुटिया जा रहे हैं चल भाई चुटिया अबा ने कहा कि उस तामदे की पट्टी को खोजो उसी तामदे की पट्टी पर लिखा हैं हम मुंडाओं का अधिकार खुजरे साम्बे की पट्टी इसी मंदिर में चुपा है खुज नहीं मिली साम्बे की पट्टी नहीं मिली अरे दीखूं और महाजरों ने उसे पहले ही लूट लिया मुंदाओं की चुटिया पुट्टी बंस के राजा थे रगुनाथ उन्होंने वर्वाया था ये मंदिर मुंदा वहां से तुलसी तल और माटी के साथ लोटे कुछी महनों बाद उन्होंने जगरनाथपुर की आत्रा की वहां से लाए चंदन का लेग और राष्टे में वो नाग बंसियों की पवित्र भूवी थी नाग फेनी वह को नदी का उद्यमस्थल और कुछ मेहनों के बाद में फिर गया नवरतन गड़ महां से लाया वीरता या मतलब पवित्र जल अबा इस जंगल से उस जंगल इस पहाड से उस पहाड इस गाउं से उस गाउं घूमते मुंडा के दुख पत्याते मुंडा अपने बोल से मुंडाओं के आदिम रस्त में आग लगा रहे थी सभाएब होती रही पुलिस पीछे पीछे भागती रही लेकिन हाथ नहीं आया आगा आगा मैं अभी अपने तीरों की राह देख रहा हूं नगाने कब आएंगे मेरे कुछला से तैयार कुछला के विश्चे तैयार किरों के दिन है आवा ने बुलाया है डंबारी चलो चलते हैं डंबारी अब जाता हूं कि तुम्हों को सब कुछ साफ साफ पता तो यह अधिक है नहीं है मैं नहीं चाहता है को यह अंक मूं करें से लुगलान वे शामिल हो दो रहा है एक है बिना हथ्यार से लड़े अपना हक पाने किरा अब पर मुझे नहीं कि इस राह पर चलकर कितने जोन रहत बिले अर्दी दाखन करो मुकत्मा लोड़ो कानूनी राह से चलो मत काटो जंगल मत करो शिकार दिगात से ना मत करो इस राह पर चलकर बाबू लोग पीकु लोग पनिया महाजन सरकाल सब खुश हो यह तो बहुत को या ओरत बच्चे जेहर जाना पर सकता है जान जा सकती है और कोई राह भी तो नहीं अबाह अईसी ही कौन सी सुख है जो इस दुख की फिकर पर अगर इस राह पर चलना है तो धोके में मत चलना मैं तुम्हें दुख ही दुख दूँगा मात के दर्वासे तक ले जाए अब फिर तब बिलेगा सुख अपने राज मुंडा राज में भिना किसी डर के जीने का सुख कानूर और कचहर की राह में चाहिए भगवा हम लडाई की रह पर चलेंगे जो भी उर्गुलान पर हमारे साथ पुना चाहते हैं कई पहार बोचा दिवरा भी हमारे साथ दिलक चाहते हैं पहले मुंडा राज हो जा फिर हम से मुगा से समझ भुज लेंगे ये जंडा मुंडा लोग का जंडा है और वो दूसरा लाल जंडा दिकों का है उन्होंने हम पर जुलूम किया है हमारा खुन चुसा इसलिए उनका जंडा लाल है अब हम सब मिलकर उन्से कि इस डूमबारी पहाद के सारे पथ्छरलाल हो जाएं उल्गुलाण उल्गुलाड तेको वू पीछे दिखना है लूमरा पहाद सबसे उछाल सबसे बडा पहाद लूमरापहाद इस इसकार डीकर और उन्दॉण। लोग दumbles क चर्ण। बाथ पीछे लग पिर धनुक और फड़ता पुन्हाई जमा करेंगे जंगल में घूमकर इस उनकुलान के बारें बताते समझाते फिर रहें और तो की मदद लेंगे पानी की तरह पसरजाओ जंगलों में पेड़ों पर मचान बान कर घर बनाओ रहो निगरों से लगाए के सबसे आपके रहेंगे बस उसी आग को देख कर समझना कि अब उन हुलान का समय है नाचो काह ओ इतना नाचो कि इस जंगल की काली रात मिठ जाए तारह owतर आये समीम पर पताश बर जाए पाथन प्रस प्रौ मरण अनलर हगा में श्यू अको अकुग सबाइधे do कि अपने दिन बीद गए और मैं हुंडाओं को उनका राज नहीं दिला सका है उगलामी का अंधेरा उनके उपर पहले की तरह इचाया हो रहा है अच्छी दर्वाजे तो खुले हैं थोड़ी उजास तो आ रही है मैंने उनके कई बंधनों को खोल दिया है वे अब प्रेतों से नहीं ड़ते हैं वे अब असुनों की पूजा नहीं करते हैं अब उन्होंने वो जहाओं पहानों को घेट चलाना बंद कर दिया है पर मैंने यह कैसी राह चुझे इतनी कठीन राह क्या वे सब इस पर चल सकेंगे जानता हूं मैं यह कठीन राह है और यही एक राह है जिस पर चलकर मुंडा लोग गोरे साहवों के दर और पपर स्यासाद हो सकते हैं यह गुलामी के बंदन से छूटना चाहते हैं और इसके लिए उन्हें एक भरोसा चाहिए और उस भरोसे को उन्होंने मेरे भीतर पाए उन्हें एक भगवान चाहिए कि धर्म के बिना न तो जी सकते हैं और नहीं मर सकते हैं कि उन्होंने मुझे अपना भगवान माना और मुझे उनका भगवान बनना पर है क्या करता है कि उनके भरोसे को कैसे तोड़ता है कि मैं जानता हूं जमुंदारों साहभों की ताकत को पर हार के डर से लगने को रोका नहीं जा सकते है कि मैं जानता हूं बंदूप की ताकत को मालूम है मुझे कि संधाल हूल में हारे, कोल, खरुआ, सर्दार, सब हारे, आई सिर्फ हाल जीत नहीं होती, मुझे अपना अंत मालूम है, और मैं जानता हूँ कि यही एक राह है जिस पर चल कर मैं जीत में लंगोटी पहने, ती धन हुई लिए, भूखे पेट मुंडाओं क करने वाले साहिबों के सामने चाहती ताना हुआ है साइबों की दिभार बरा दिन के पहले बाली रात तीरों की महा मारी की रात ती, चारों तुर्व से बरस रहते थी अंग्रेजोने जंगल का कोना कोना चान मारा मुठोदिया नागिया नागिया मुठोदिया नागिया तेरा डाल दिया, डाल दिया जो जो हाद उपर तेरा डाला सली हाद उमें तेरा डाला जो जो हाद उपर तेरा डाला सली हाद उमें तेरा डाला तुम्भाई महार पर तेरा डाल दिया दुम्दारि, अहार पर तेरा तासीया तेरा तासीया, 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 तासीया आप्रे अंग्रे स्काम नहीं पुलिस, पुछी कुणा लेकां नहीं सरकार हाथ में ये दल्वार तेरा डातिया हाथ में ये दल्वार तेरा डातिया हाथ में ये दल्वार तेरा डातिया तेरा डातिया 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 तेरा डातिया डातिया तेरा डातिया डातिया तेरा डातिया डातिया मेरी राय है कि हम उन पर सीध है और तामे सवाल नहीं करेंगे यूर रैट सर, सर बेटर होगा कि भोज को तीं टूब्रेम अबाग दे क्योंकि इस साय लगा पहारी को हमें चारो तरफ से घेड़ना होगा इन तरफ तो काफी टेड़ी मेड़ी रास्ते और चढ़ाई भी है सिर्फ यह जो नौथ को अंड़ है उधर से कोई चढ़ाई में है और उसके सामने ही यहां पे तेल कुटूब गुरू पहार भी है और इन दोनों के बीच में यहां काफी गहरे नाले अखाई हैं सर हम कोसस करेंगे कि वे सरेंडर करेंगे सर, सरेंडर क्यों उन्हें तो तुरंद गॉलियो तो भून देना चाहिए न, no, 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 Captain इतने बरे सरेंडर का मतलब समस्ते हो इतने बरे सरेंडर से हमाने सबकार का चहरा साथ बिखेगा और कोट में हम उन्हें सदा देकर मान आलों ये इतने बरे सरेंडर का मतलब समस्ते हैं ये सर, I'm getting it ये सर, I'm Captain ये सर और ये रही पदा चला है कि वो पोरा हाथ के आस्पात लाए हमने मान मारू जरी खेल के मंजाओ को लालग दिया था कि जो बिरसा को फखरेगा या फखरवाएगा उसे पांचोर रुप इनाम दोगा ये सर, I'm following सेंतरा के जंगलों के एकोने से भुआ हुआ हुआ अंग्रेजों के आतंग, भूग से बिहाल और इनाम के लोभियों ने वो दुआ देखा और रिंग के रुए वहा पहुच गया उन्होने दबोच गया अपने ही पिता को अपने ही भदवान को ख़जो, ख़जो, ख़जो ख़जो, ख़जो ख़जो, ख़जो ख़जो I don't care You can already use that something ख़जो लोजो ख़जो ख़स के सिरा यह वातो है कले कला शाते है किक दया हुआ है वात चौनील वात चा सczenia वात चन्ยा का समय पेवात वो는 च Авिल पेवात?」 झ difेड चिवान अब दोता जेल की अकेली कोठरी में दिन नुदाते सकती रहे जेल से कचहरी आना जाना लगा रहा उस अकेली कोठरी में विर्षा उसका सूलापन था सिर्फ बेडियों की आवाज थी, पत्थर पर ही सट्टी हुई बेडियों की आवाज देह गल रही थी, मन आधी की तरह जंगलों पे भटकता थी, फिर फैया हुगा, नहीं, मन नहीं मानता, और फिर अंग्रेजों ने जहर दिया उसे, क्या पता, दिया ही हो, और नो जूट सनुदी सों की सुभा फिर साथ, नहीं, जूटे सब, सब जूटे, हमारे धर्तियावा को कुछ नहीं हुआ, हमारे भग्वान को कुछ नहीं हो सकता, वो जिन्दा परग्वान था, ठाग्वान का, एक ही रोप नहीं होगा, उसने कहा था, सुना उंड़ा लोगों, सुना, उल्गुलान थत नहीं होगा, आधिम खून है हमारा, तारे लोगों का पूल्हे ज़े, यायाव कभी नहीं बुज़गी, कभी नहीं बूज़ है चलिते उल्गुलान की आप, लाट का आँगा है, लाट का आँगा है, जलने हिराट का आँगा. आँगा है, लोग घ्कारा आँगा। तो सूर के जैसे जज़न दे तरकी याद की लब्तों में लब्ते हजीर निखारे असराय कामका देश हमारा जैसे मत्ते कावे तरकी यादे में देश चिपा है तरकी यादे में देश चिपा है आतों कोनें कोजो तरकी यादे जैसे जज़न दे तरकी यादे ज़्तों कावे में देश जब्तों को यादे ज़्तों को तरकी यादे में देश चिपा है तरकी यादें कर दो कि आवा एवेदनी इस पुरस्तुती की वेवान कला मेंच पटना की इसके नदेश्यक्ती संजेव पाथ है संजेजी से अमने वेदन करते हैं कि वे अपने कलाकारों का परिचे कर दो आए में लक्षमिस्वा साली की वो मुषामित्र अपना अजरीष कुमार संजा धाली मंता है मेरा नाम बन्फुल नायक है, मैं मुजिक पत्वे मेरा अग्यास किमार, मुंदा पुरस करोड राज कपुल, डॉंखा कॉंखा मुजिकेट्स, कोरस अप्टिपाई जजेश शर्मा, करिनल गॉर्डन और फॉर्वेस करोड मालो गांजन, किस्टिट्वी मंध मार, किस्टिट्वी रमेश प्रभाद, सुगना मुझदा रपॉत्वा पॉर्श मुदा जजेश श्तिवारी गान खळाई पिर्द्र कुमार, गैय कि बिखाओ अजशार्दा सिंग, करमी विसा किमाड लुषिय गार्मानौस कुमार, बाभु कि बिखाओ ने नुपलेस नायश्ट, गाय करुप में पावाण मैं शिंगो नायश्ट, इंटोड़ा कुमादर सुदी मैं लालू शंकर महली सारंगी दिवाम मांतुरी दिशे रिपत्थ प्रकाश परिकल्पुति मानवेंदर प्रपाथी मैं लोग दर्टे इसी शहर के कनहिया जर्टे जाएड वबराण जो डिजाइनिंग है वबेश शर्मा प्रमान कला मंच रुमाजी संस्था के संस्थापर जयों करें खिश्म पतामा रनजे रायन सिर्हाजी रूप सज्या विकफ में विने राज झाल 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 झाल